Subscribe करें Somya's Kitchen को और ये बिल्कुल फ्री है, और बेल बटन को क्लिक करें मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सौम्या, Somya's Kitchen में आपका स्वागत है। आज बना रहे हैं ब्रेड क्रम्ब्स। जैसे कि bread बच जाती है हमारे पास में और यूज़ में नहीं आती है, जो एक्सपायरी डेट है वो निकलने का हो जाता है उसमें। bread को यूज़ करने के लिए मैं ये ब्रेड क्रम्ब्स बनाकर रख लेती हूँ। तो ब्रेड क्रम्ब्स बनाने के लिए जो भी आपके पास बची हुई bread है उसका आप ब्रेड क्रम्ब्स बहुत आसानी से बना करके काफ़ी टाइम तक के लिए इसको रख सकते हैं। तो इसके बनाने के लिए एक मिक्सी का जार लेंगे, इसमें इस तरीके से bread को तोड़ करके मिक्सी के जार में डाल लेंगे और पीस लेंगे इसको। इस तरीके से ये झटपट ब्रेड क्रम्ब्स तैयार हो जाता है। अगर आपको तुरंत की तुरंत यूज़ में लेना है तो आप इस तरीके से बना लें, और अगर आपको इसको रखना है कि आपको 10-15 दिन के बाद यूज़ में करना है या एक महीने के बाद यूज़ लेना है तो आप इसको थोड़ा सा भून करके रखें। इस ब्रेड क्रम्ब्स को कढ़ाई में डालेंगे, एक फ्राई पैन गरम करने के लिए रखेंगे, उसमें इस ब्रेड क्रम्ब्स को डाल देंगे। आप इसको इस तरीके से बना करके रख सकते हैं ब्रेड क्रम्ब्स को, तो आपको कभी भी bread को फेंकना नहीं पड़ेगा। और जब भी आपको कटलेट बनाने हैं या जिस चीज़ में भी आप ब्रेड क्रम्ब्स को डालते हैं फटाफट बना सकते हैं अगर आपके पास ब्रेड क्रम्ब्स बना हुआ होगा तो। इस तरीके से चलाते हुए इसको भून लेंगे, बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएगा ये। जैसे कि बाज़ार में पैकेट आते हैं ब्रेड क्रम्ब्स के बने हुए, आप उसको घर में आसानी से बना सकते हैं। ब्रेड क्रम्ब्स ज़्यादा था तो ढंग से भुन नहीं पा रहा है, मैंने थोड़ा सा ब्रेड क्रम्ब्स एक बाउल में निकाल दिया है, उसको दोबारा से भून लेंगे क्योंकि ब्रेड क्रम्ब्स जलना भी नहीं चाहिए और अच्छी तरीके से भुनना चाहिए पूरा ब्रेड क्रम्ब्स, या फिर कढ़ाई काफ़ी बड़ी होनी चाहिए। फ्रेश bread का इतना महीन चूरा नहीं होता है और जो भुनी हुई bread होती है उसका जो चूरा होता है वो बहुत महीन होता है। गैस को एकदम मीडियम स्लो हीट पर रखा हुआ है, गैस को फुल फ्लेम पे नहीं रखा है। करीब 8 से 10 मिनट लग जाएंगे इसको भूनने में। बिल्कुल मीडियम स्लो हीट पे भून रहे हैं। bread सिक जानी चाहिए लेकिन बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं आना चाहिए, इसके लिए थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा। सकते हैं थोड़ा थोड़ा खिला खिला सा होने लगा है एकदम, क्योंकि इसमें जो मॉइस्चर है वो धीरे धीरे ख़त्म होता जा रहा है। इस ब्रेड क्रम्ब्स को करीब 12 मिनट हो गए भुनते हुए। मैं एक परात में निकाल लूँगी और इसको दोबारा से पीसेंगे क्योंकि अभी काफ़ी मोटा है और भुना हुआ ब्रेड क्रम्ब्स एकदम महीन चूरा आता है, पाउडर की तरह आता है, इसलिए अभी इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। जो बचा हुआ ब्रेड क्रम्ब्स है उसको भी भून लेंगे और सेम तरीके से इसको भी भून लेंगे जैसे कि हमने पहले ब्रेड क्रम्ब्स को भूना है। ब्रेड क्रम्ब्स को पूरे में फैला देंगे जिससे कि ये जल्दी ठंडा हो जाए।
ब्रेड क्रम्ब्स एकदम ठंडा हो गया है और क्रिस्पी हो गया है। अब इसको एक बार और पीसेंगे क्योंकि ये थोड़ा मोटा है। इसको एक बार और मिक्सी के जार में डाल करके पीस लेंगे। ये देख सकते हैं कितना महीन चूरा हो गया है। ये पिसा हुआ है और ये बिना पिसा है, आप ये फ़र्क देख सकते हैं। जो बाज़ार में ब्रेड क्रम्ब्स मिलता है पैकेट में, वो इस तरीके का होता है। इस तरीके से चला हुआ मिक्सी में और इसको चलनी में छान करके वो लोग देते हैं। अभी मोटा मोटा जो चूरा है इसको एक बार और पीस लेंगे। और ये देखिए, ये एकदम ब्रेड क्रम्ब्स तैयार हो गया है। कितना अच्छा ब्रेड क्रम्ब्स तैयार हुआ है। इस तरीके से आप ब्रेड क्रम्ब्स बना करके फ्रिज में काफ़ी लंबे टाइम के लिए रख सकते हैं। ब्रेड क्रम्ब्स को पूरा छान लिया है इस तरीके से।
अब ब्रेड क्रम्ब्स को 2 से 3 मिनट के लिए फिर से भूनेंगे कि जो भी उसमें मॉइस्चर होगा वो ख़त्म हो जाएगा।
3 मिनट के लिए हल्का सा भूनेंगे। गैस को मीडियम स्लो ही रखेंगे, नहीं तो एकदम ब्राउन हो जाएगा जो ब्रेड क्रम्ब्स है। एकदम दानेदार, आप देख सकते हैं कितना अच्छा ब्रेड क्रम्ब्स बना है। इस तरीके से चलाते हुए जब ब्रेड क्रम्ब्स पूरी तरीके से गर्म हो जाएगा तभी गैस को बंद कर देंगे। अभी ये गर्म नहीं है ज़्यादा, हल्का सा गर्म हुआ है। पूरी तरीके से चलाते हुए गर्म हो जाएगा, लेकिन स्लो गैस पर। ब्रेड क्रम्ब्स अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। 2 से 3 मिनट लगे हैं इसको इस तरीके से करने में। गैस को बंद कर देंगे और एकदम ठंडा करने के बाद इसको एयर टाइट डिब्बे में भर कर के रख देंगे। ठंडा करने के लिए इसको परात में कर दें जिससे कि जल्दी ठंडा हो जाए। और कढ़ाई में अगर रखा रहेगा तो आप या तो चलाते रहें क्योंकि कढ़ाई गर्म होती है, उसमें नीचे जल जाएगा ब्रेड क्रम्ब्स। इस तरीके से इसको ठंडा होने के बाद इसको भर करके रख देंगे। ये ब्रेड क्रम्ब्स तैयार है और इसको आप 2 से 3 महीने तक आराम से फ्रिज में रख सकते हैं, लेकिन आप इसको फ्रिज में ही रखें एयर टाइट डिब्बे में भर करके, और जब भी आपको यूज़ करना हो तो आप निकाल करके इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें वीडियो अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। Stay happy and keep cooking. Thank you. और ऐसी नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए Somya's kitchen. Bye bye. फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।